एक बार की बात है, फुटकारी नगर में रहने वाले दो अच्छे दोस्त, motu aur patlu, एक दिन जंगल में घूमने निकले। उनका उद्देश्य था जंगल की सुंदरता का आनंद लेना और कुछ नया अनुभव प्राप्त करना। वह घने जंगल में चलते-चलते एक बड़े से पेड़ के पास पहुंचे। वहां पर एक अजीबोगरीब पेड़ खड़ा था, जिसकी पत्तियां हरे भरे और चमकदार थीं। motu patlu बहुत हैरान हो गए कि ऐसा पेड़ उन्होंने कभी पहले नहीं देखा। पतलू ने मोटू से कहा, मोटू भैया, देखो, यह पेड़ कितना अद्भुत है। क्या हम इसे और करीब से देख सकते हैं? मोटू ने हंसते हुए कहा, हाँ पतलू, हम इसे जरूर देखेंगे। वे नजदीक गए और उन्होंने देखा कि पेड़ की छाल पर कुछ अद्भुत चिन्ह थे। चिन्हों में एक प्रकार का पूर्णतः अज्ञात भाषा में लिखा हुआ था। मोटू ने कहा, यह कुछ जादुई लगता है पतलू। यहाँ हो सकता है कि इस पेड़ में कोई अद्भुत शक्ति हो। पतलू भी उत्सुकता से बोला, हाँ मोटू भैया, हमें इसे और बेहतर समझने की कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने देखा कि पेड़ के पास एक छोटा सा पत्थर पड़ा हुआ था। मोटू ने पत्थर को उठाया और देखा कि उसमें भी वही अज्ञात चिन्ह था। पतलू ने कहा, मुझे लगता है कि यह चिन्ह हमें इस पेड़ के रहस्य के बारे में कुछ बताने के लिए है। मोटू ने सोचा। फिर उन्होंने पत्थर को पेड़ के नीचे रखा और कहा, हमें जल्दी कुछ और पत्थर ढूंढना चाहिए, शायद हमें इस पेड़ का रहस्य समझ में आ जाए। वे और कुछ पत्थर ढूंढने के लिए निकले। वे कुछ ही समय में और पत्थर मिले, जिनमें भी वही चिन्ह था। मोटू ने उन सभी पत्थरों को पेड़ के नीचे रखा और कहा, अब हम देखें कि क्या होता है। जैसे ही वे सभी पत्थरों को एक स्थान पर रखे, पेड़ की एक झिलमिलाहट महसूस होने लगी। झिलमिलाहट के साथ-साथ पेड़ से अजीब ध्वनि भी सुनाई दी। फिर कुछ ही का क्षणों में उन्हें एक अद्भुत दृश्य नजर आया। पेड़ की ऊपरी भाग से एक प्रकार की प्रकाशमय द्वार खुल गया और उसमें एक सुंदर समुद्र का दृश्य दिखाई दिया। motu aur patlu बिल्कुल हैरान हो गए। मोटू ने कहा, यह तो सचमुच जादू है पतलू। इस पेड़ में कोई अद्भुत शक्ति है जो हमें इस रहस्यमय दुनिया की ओर ले जा रही है। पतलू भी उत्साहित होकर बोला, हाँ मोटू भैया, यह सचमुच अद्भुत है। हमें और और इस जादुई दुनिया को जानने की कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने पेड़ के पास बैठकर अपने अनुभवों की बातें की और उस जादू की दुनिया के रहस्य को सुलझाने का संकल्प किया।
Comment, share and subscribe my channel for cartoon video.